नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी। खबरों को विस्तार से जानेंगे। कानपुर से खबर है, जहां कानपुर देहात में एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा। वायरल वीडियो में छोटे छोटे बच्चे स्कूल की पानी की टंकी साफ करते हुए नजर आ रहे हैं और वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि मौके पर मौजूद एक व्यक्ति बच्चों से पानी की टंकी साफ करते हुए दिखाई पड़ रहा है। वायरल हो रहा इस वीडियो को देखने के बाद जहां आम लोग विद्यालय प्रबंधन के ऊपर कार्रवाई की मांग कर रहे, तो वहीं बेसिक शिक्षा अधिकारी ने वीडियो की जांच पर कार्रवाई करने की बात कही है।
ये आपका डेरापुर में कौन सा ग्राम पंचायत आपने बताया? अकारू। अकारू में, ठीक है। तो ऐसा है, बी ओ के माध्यम से इसकी जांच करवाते हैं और अगर इसमें सत्यता है तो कठोर कार्रवाई की जाएगी, जो हेडमास्टर है उनके खिलाफ भी। और आगे से, क्योंकि हम लोग का अब ये प्लान चल रहा है कि हम औचक निरीक्षण करने जा रहे हैं, तो उसके माध्यम से भी लोगों के अंदर एक ये डर होगा कि समय से स्कूल आएंगे, बच्चों से काम नहीं कराना है, जितने पैरामीटर्स हैं कायाकल्प के उनको संतृप्त करना है, तो इस तरह की।
थाना क्षेत्र में चोरों ने चौबीस घंटे में सात घरों को निशाना बनाया। बता दें कि थाना नीमगांव क्षेत्र में चोरों का गैंग लगातार सक्रिय है, तो वहीं पुलिस चोरों पर अंकुश लगाने में नाकाम साबित हो रही। चोर पुलिस के लिए सिरदर्द बने हुए। बता दें कि बीती रात रमुआपुर सनौरी गांव में नकाब लगाकर चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है। रायबरेली प्रयागराज एन एच तीस के भदोखर थाना क्षेत्र के मुंशीगंज में दर्दनाक हादसा हो गया। फ्लाई ऐश लदा ओवरलोड डंपर अनियंत्रित होकर इको स्पोर्ट कार पर पलट गया, जिससे कार सवार पांच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि तीन बच्चे बच गए, जिसमें से एक बच्चे को अस्पताल लाया गया और प्राथमिक उपचार के बाद घर भेज दिया गया। हादसा उस वक्त हुआ जब दो परिवार के लोग ढाबे से खाना खा करके वापस रायबरेली की तरफ लौट रहे थे, तभी एक डंपर अनियंत्रित होकर गाड़ी के ऊपर पलट गया। हादसे से एन एच पर अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना दी और मिलकर गाड़ी में फंसे लोगों को निकालना शुरू किया। घायलों को अस्पताल लाया गया, जिसमें से पांच लोग मृत अवस्था में जिला अस्पताल पहुंचे।
भादोखर के पास ट्रक और कार का एक्सीडेंट हुआ है। जहां तक लगता है कि ट्रक मोरंग भरी ट्रक थी, वो कार के ऊपर पलट गई है, ऐसा सुनने में आया है, जिसमें पांच लोग मृत अवस्था में यहाँ लाए गए और एक बच्चा जीवित है, वो सेफ है, उसको बहुत माइनर पेन वगैरह है, बाकी कोई चोट।